नमस्कार जी, राम राम। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और आज मैं आपके लिए लाई हूँ कि एक पुरानी साड़ी है, जिसे अगर आप बोर हो गए हैं तो इसका एक कुछ बनाना सिखाती हूँ मैं आपको और ये यूज़ हो जाएगी। अगर आप थोड़ी सी भी सिलाई में इंटरेस्ट रखते हैं तो ये वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाली है और वीडियो आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो ये काफ़ी पुरानी साड़ी ली है मैंने और इसमें से लेस पूरी निकाल दी है और उस मोटा कपड़ा है थोड़ा सा, तो इसके लिए मैंने लाइनिंग ले ली है। लाइनिंग परचेज़ करके लाई हूँ, बाकी इस साड़ी का मैं यूज़ कर रही हूँ। तो इस साड़ी से मैंने पूरी तरह से लेस निकालने के बाद इसको नाप लिया है और मैं बना रही हूँ कुशन के कवर। तो कुशन मैंने की लंबाई है मेरी 21 इंची, तो मैं 22 इंची लंबाई लूँगी और चौड़ाई है मेरी 19 इंची, तो मैं 20 इंची चौड़ाई लूँगी। इसको एक एक इंच बढ़ाकर मैंने कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद मैंने लाइनिंग भी कट कर ली है उसी साइज़ की और सेम साइज़ का मैं ये फ्यूजिंग ले रही हूँ, जिसका जूट वाला थैला जो बनते हैं उस टाइप की मेरे पास पड़ी हुई थी। अगर नहीं है तो कोई ज़रूरी नहीं है, आप अस्तर से भी बना सकते हैं। हाँ, लाइनिंग ज़रूर आपको लगानी होगी साड़ी में, क्योंकि सिंथेटिक कपड़ा होता है तो सिलाई में से निकलने का डर होता है। तो अब मैंने मशीन रख ली है और तीनों की कटिंग करके मैंने एक रफ स्टिच चारों तरफ से इसको अटैच कर लेंगे हम, जिससे कि कोई इधर उधर ना खिसके और एक्स्ट्रा जो भी कटिंग होगी कपड़ा हम कोई भी अगर थोड़ा सा ज़्यादा कट गया है तो हम उसको बाद में छटाई कर लेंगे। और एक साइड का कोना हम रहने देंगे स्टिच करने के लिए और उसको चारों तरफ से साइड में निकाल के और जितना भी एक्स्ट्रा होगा हम उसको निकालने के बाद कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद हम इसको भी सिलाई लगा देते हैं। फिर हम लगाएंगे जिप, और जिप लगाने के लिए ये देखिए मैंने एक कुछ जिप पड़ी हुई थी मेरे पास 20-22 इंची की, तो मैंने वही जिप लगा दी है। आप ला भी सकते हैं और नहीं भी लगाएंगे तो आप वेलक्रो भी यूज़ कर सकते हैं। तो उसलिए मैंने अब जिप लगा दी है। जिप लगाने के बाद ये देखिए मैंने एक कवर तैयार कर दिया है, चारों तरफ से स्टिच कर दिया जिप के बाद। और उसके बाद ये मैं डाल के देख रही हूँ, तो आप देखिए किस तरह का मेरा लुक आया है। बहुत ही सुंदर लग रहा है ये कुशन। और मैंने एक ही कुशन तैयार करा था और इसी तरीके से मैंने पांचों कुशन तैयार कर लिए हैं। और ये देखिए बहुत ही सुंदर लुक आ रहा है। तो I hope कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।